नमस्ते, हरिओम नमः शिवाय, JAIGURUJI सभी को स्वागत है आपका आपके अपने चैनल tarot by TJ पर। I am back with another candle wax reading for you guys. As promised, no contact situation के लिए ये रीडिंग हम करने जा रहे हैं। May Lord Shiva and Maa Bhagavati guide and protect us always and lead us in right direction. जिनसे आपकी बातचीत नहीं हो रही है, आपको उस व्यक्ति का चेहरा विजुअलाइज करना है। आप आंखें बंद करके विजुअलाइज कर सकते हो या आप इस डिविनेशन बाउल के अंदर जो ये पानी है इसके अंदर आप उस इंसान का चेहरा विजुअलाइज कर सकते हो। एंड तीन बार आपको इस व्यक्ति का नाम अपने मन में रिपीट करना है to tap into their vibrations. So Mahadev और माँ भगवती का नाम लेकर के आज का ये डिविनेशन सेशन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपको अपने लिए वही मैसेजेस पिक करने हैं जो आपके साथ में रेजोनेट कर रहे हैं एंड अननेसेसरीली आपको हर एक मैसेज से रिलेट करने की नीड नहीं है। Let's see, जिस व्यक्ति से आपकी बातचीत नहीं हो रही है उनकी एनर्जी आपके प्रति कैसी है। तो यहाँ पर मुझे एक थर्ड पार्टी सिचुएशन का इंडिकेशन आता हुआ दिखाई दे रहा है और एक कार्मिक सिचुएशन आती हुई दिखाई दे रही है। काफ़ी सारे लोगों की ऑरा में नज़र लगी हुई है या कुछ लोगों के साथ में ब्लैक मैजिक या कुछ टोने टोटके, ब्लैक मैजिक तो बहुत रेयर हो गया है, बट हाँ टोने टोटके वाली एनर्जी जो है वो मुझे यहाँ पे ज़रूर दिखाई दे रही है। नज़र लगी हुई है, काफ़ी सारे लोगों के कनेक्शन को ही नज़र लगी हुई है। एंड uh, आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं वो मुझे सोलमेट कनेक्शन में दिखाई दे रहे हैं या आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग इन जनरल एक दूसरे के साथ में काफ़ी अच्छी थी और उसको नज़र लग गई है। कई बार लोगों की बॉन्डिंग इतनी अच्छी होती है कि उस बॉन्डिंग पे नज़र लग जाती है, right. Letter F, letter T, letter L दिखाई दे रहा है मुझे यहाँ पे। ये नेम इनिशियल्स हो सकते हैं आपके और सामने वाले पर्सन के। सेकेंडली मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये जो व्यक्ति हैं ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। This is an intuitive message. जिनसे आपकी बातचीत नहीं हो रही है ये अपने आप को बचा रहे हैं। मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं और फैमिली का इन्फ्लुएंस मुझे यहाँ पर काफ़ी स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि ये जो पर्सन है ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए काफ़ी कोशिशें कर रहे हैं एंड इनका जो ध्यान है वो किसी गलत डायरेक्शन में जा रहा है या इनको फोर्सफुली किसी ऐसी डायरेक्शन में मूव करवाने की कोशिश करी जा रही है जहाँ पर इनका मन नहीं है जाने का, या कुछ ऐसा करने के लिए इनको फोर्स किया जा रहा है जिसमें इनकी खुशी नहीं है। ओके, अनदर थिंग जो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है वो ये है कि ये जो पर्सन है ये अपने किसी लव्ड वन को सपोर्ट करने के बारे में सोच रहे हैं और अपने आप को लेकर के और किसी एक पर्टिकुलर इंसान को लेकर के ये बहुत प्रोटेक्टिव हो रहे हैं। This is very strange. Look at the flame, कितनी हाई फ्लेम जो है वो जा रही है। So there is very strong energy towards you. आपको लेकर के भी काफ़ी स्ट्रांग एनर्जी, काफ़ी स्ट्रांग वाइब्रेशन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। एंड, uh, इमोशनल हैं बट इमोशंस को कंट्रोल कर रहे हैं। A lot of tears are falling. या तो आप रोए हो, रो रहे हो बहुत ज़्यादा, या रिसेंटली ये पर्सन रोए हैं, क्योंकि मुझे टीयर्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, बहुत रोना धोना दिखाई दे रहा है। ओ God. And nostalgic memories, like बहुत सारी पुरानी मेमोरीज, पुरानी बातों को याद करके, सेंटिमेंटल होना, ऐसी वाइब्रेशन आ रही है। मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है यहाँ पे कि बहुत सारे लोग जो हैं वो इस इंसान को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं या इनके साथ में एक लव रिलेशनशिप या एक अच्छा रिलेशनशिप वापस से मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, कांटेक्ट में वापस से आने की कोशिश कर रहे हैं। But this person has a lot of ego. Scorpio राशि, कैंसेरियन राशि, एक्वेरियस राशि, पाइसेस, लीब्रा, टॉरस, ये राशियाँ हो सकती हैं। आपकी भी हो सकती है, सामने वाले पर्सन की भी हो सकती है, जो अभी इंडिकेशन मुझे आ रहा है। एल से काफ़ी सारे लोगों का नाम हो सकता है, एम से काफ़ी सारे लोगों का नाम हो सकता है, ठीक है। वी भी यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, नंबर थ्री भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मार्च का मंथ काफ़ी सारे लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट रहा है। मे बी जो लोग ये रीडिंग अभी देख रहे हैं अप्रैल मंथ में, उनके लिए शायद last month was very important, या लास्ट मंथ में कुछ बहुत, अ, ऐसा कुछ इवेंट या कुछ इंसिडेंट हुआ है जो जिसने आप लोगों के रिलेशनशिप पर बहुत मेजर अफेक्ट डाला है। मोस्टली मुझे ऐसा लग रहा है आज के दिन में ये इंसान बहुत जैसे सीरियस सा चेहरा बना करके और कुछ सोच रहे हैं, पुरानी यादों में डूबे हुए हैं और अपने आप को डिस्कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं बट नहीं कर पा रहे हैं। मुझे इनकी एनर्जी में स्ट्रेस दिखाई दे रहा है, टेंशन दिखाई दे रही है और पुरानी बातों को याद करके जैसे ज़बरदस्ती अपने आप को परेशान कर रहे हैं। आ, एक और चीज़ यहाँ पर हो सकती है कि ज़बरदस्ती इनको लोग बोल रहे हैं लाइफ में आगे बढ़ने के लिए और इनका मन नहीं है मूव ऑन करने का, या ये शायद आप लोगों के कनेक्शन को, रिश्ता कोई भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है लव रिलेशनशिप ही हो, फ्रेंडशिप भी हो सकती है, आप रिलेटिव्स भी हो सकते हो, या आप लोगों का कोई भी रिलेशनशिप है उसको दूसरा मौका देना चाहते हैं, लेकिन ये काफ़ी सारे लोगों के इन्फ्लुएंस में आ रहे हैं। एंड ईविल आई तो मुझे काफ़ी सारे लोगों के लिए दिखाई दे रही है, नज़र तो लगी हुई है कनेक्शन पे, काफ़ी सारे लोगों के साथ में ये इशू है।
अनदर थिंग जो यहाँ पे मुझे काफ़ी क्लियर दिखाई दे रही है is that कि ये इंसान आपको शो कर रहे हैं कि इनको फ़र्क नहीं पड़ता है, but that is not true. So ये एक, लाइक uh, रिलीफ देने वाला मैसेज हो सकता है और ये मैसेज काफ़ी सारे लोगों के लिए है that this person is showing that they don't care, but that is so not true. This person cares a lot, they think a lot, and ये अपने लिए कुछ बाउंड्री सेट करने के बारे में सोच रहे हैं, या इन्हें ऐसा थॉट आ रहा है कि इनका फ़ायदा उठाया गया है, या काफ़ी सारे लोगों के लिए ये सिचुएशन चल रही है कि उनका फ़ायदा उठाया जा रहा है, या आप लोगों के सेपरेशन का फ़ायदा जो है वो कोई तीसरा इंसान उठा रहा है। ओके, किसी और को फ़ायदा हो रहा है, आप लोग बात नहीं कर रहे हो, उसका फ़ायदा किसी और इंसान को हो रहा है। वो धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें इनको इनके दिमाग में ना क्लियर भी हो रही हैं, कुछ चीज़ें समझ में भी आ रही हैं। Maybe you know when you are in touch with someone, जब आप किसी के साथ में कनेक्टेड रहते हो तब उस इंसान की उतनी वैल्यू नहीं रहती है, या कई बार किसी के पॉजिटिव चीज़ भी नेगेटिव लगने लगती है। एंड जब डिस्टेंस बढ़ता है तब इंसान को थोड़ा सा सोचने समझने का वक्त मिलता है, स्पेस मिलता है। सो I think इस टाइम को आप एक पॉजिटिव समय की तरह भी देख सकते हो। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए मैं हमेशा कहती हूँ कि एटलीस्ट चलो बात नहीं भी हो रही अगर आपकी, तो फिर रिफ्लेक्ट करने का टाइम मिल जाता है दो लोगों को अपने एक्शंस के प्रति, सामने वाले व्यक्ति को भी और आपको भी। तो I think ये इस टाइम को यूज़ कर रहे हैं, इस तरह से यूटिलाइज कर रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि कैसे इनके कर्माज ने अफेक्ट किया है आपकी और इनकी जर्नी को, एंड how ये जो थर्ड पार्टी है, जो भी है थर्ड पार्टी, वो कैसे बेनिफिट कर पा रहे हैं। I think ये चीज़ भी इनके माइंड में काफ़ी हद तक जो है वो क्लियर होने वाली है। सो, और काफ़ी सारे लोगों के साथ में ये सिचुएशन मुझे दिखाई दे रही है कि थर्ड पर्सन है और उनको कुछ बेनिफिट हो रहा है, some third person is being benefited कि आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है उस वजह से। ये इंसान सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं, ये इस सिचुएशन में ना तो खुद स्टक रहना चाहते हैं ना आपको स्टक रखना चाहते हैं, और इनको 110% ये आइडिया भी है कि आप भी मूव ऑन तो नहीं किया है आपने, आप भी वेट कर रहे हो and you would also like to reconnect with them. आप भी इनसे दोबारा से रिकनेक्ट करना चाहोगे, इनसे दोबारा से बात करना चाहोगे। वो एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियर यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये लॉन्ग टर्म चलने वाला कनेक्शन है, ये कनेक्शन आप लोगों का अभी नहीं ख़त्म हो रहा है। काफ़ी सारे लोगों के लिए कार्मिक जर्नी होगी, काफ़ी सारे लोगों के लिए सोलमेट जर्नी होगी। Whatever journey it is, कोई भी जर्नी हो, आप लोग बहुत लंबे समय तक एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड रहने वाले हो और बहुत सारी चीज़ें आपको समय के साथ में समझ में आने वाली हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि पहले शुरू शुरू में आपके व्यूअर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता रही हूँ कि आपके मन में बहुत सवाल उठते थे इस रिश्ते को लेकर के, या बहुत सारे डाउट्स थे आपके मन में, वो डाउट्स अभी धीरे धीरे समय के साथ में क्लियर हो गए हैं, या जो चीज़ें आपको पहले समझ में नहीं आती थी वो अब आपको क्लियर आउट होने लगी हैं। बट रिवर्स सिचुएशन अब चली गई है, अब एनर्जी रिवर्स हो गई है और ये जो सामने वाला पर्सन है अब इनके मन में बहुत सारे डाउट्स, उलझने, कन्फ्यूजन की एनर्जी अराइज हो रही है। And slowly and gradually I feel कि जैसे ईश्वर ने आपको टाइम दिया है to sort out your issues, your individual issues, आपके अपने खुद के साथ में जो इश्यूज हैं उनको सॉर्ट आउट करने के लिए टाइम दिया गया है। और इस समय पर ये जो व्यक्ति हैं ये अपने अंदर से you know बहुत सारे लाइक शैडो वर्क कर रहे हैं, या तो ये इंसान ना जानते हुए शैडो वर्क कर रहे हैं, अपने अंदर से गिल्ट रिमूव करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने अंदर से कन्फ्यूजन रिमूव करने की कोशिश कर रहे हैं। Again trying to find a solution. अगर कन्फ्यूजन है तो वो क्यों है, अगर ये नेगेटिव सोच रहे हैं आपके कनेक्शन के बारे में तो वो क्यों सोच रहे हैं, उससे किसी और को क्या फ़ायदा हो रहा है। तो इनके मन में सवाल उठ रहे हैं बहुत सारे और ये उनके आंसर्स को फाइंड आउट करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। Okay, yes, so this is what I see for today. It's a very stable flame, a very stable reading. Energy is not bad, but uh, थोड़ी सी मैनिपुलेशन की एनर्जी मुझे ज़रूर दिखाई दे रही है इस इंसान के आसपास में। कुछ ऐसे लोग हैं जो इनको मैनिपुलेट कर रहे हैं या इनको फोर्स कर रहे हैं आपसे कॉर्ड्स कट करने के लिए, बट आई डोंट थिंक कि ज़्यादा टाइम तक ऐसा कुछ चलने वाला है। एंड ये पर्सन जो है ये अगर अपने दिल की बात सुनते हैं तो ये जल्दी ही इस सिचुएशन से बाहर निकल आएंगे, राइट? सो यस, इस रीडिंग को हम यहीं क्लोज कर रहे हैं गाइज। मैं आप लोगों से मिलूंगी अगले डिविनेशन सेशन में। टिल then take care. हरिओम नमः शिवाय, JAIGURUJI.